दोस्तों पांच ऐसी सब्जियां जो आपको नुकसान पहुंचा सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, आमतौर पे हम सभी सब्जियां खाते हैं, पर क्या वो सब्जियां आप सब सही तरह से खा रहे हैं या नहीं? क्योंकि यही सब्जियां आपको सेहतमंद बनाने की बजाय आपको अस्पताल तक पहुंचा सकती हैं। क्या सब्जियां हो सकती हैं आपके लिए घातक, जानने के लिए पूरी वीडियो जरूर देखना। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों हमने रखा है अपनी लिस्ट में kidney beans. जी हाँ दोस्तों, kidney beans आपको नाम से थोड़ा अजीब लग रहा होगा, पर यह आपका फेवरेट राजमा है। राजमा अगर आपने कच्चे या जो पूरी तरह से पके नहीं हैं ऐसे राजमा खा लिए तो टॉक्सिन विषैला पदार्थ प्रोड्यूस होता है, जैसे कि फाइटोहीमोग्लूटिन, एक ऐसा लेक्टिन जिसे सेलुलर मेटाबॉलिज्म के अंदर इंटरफेयर करने के लिए जाना जाता है। मतली, उल्टी, दस्त, पेट दर्द, इस तरह की प्रॉब्लम्स का आपको सामना करना पड़ सकता है और कुछ केसेस में आपको अस्पताल के अंदर भर्ती भी होना पड़ सकता है। दोस्तों राजमा से प्रॉब्लम तब होती है जब इसे खाली भिगो के कुछ लोग डायरेक्ट बना लेते हैं या फिर इसे किसी क्रॉक पॉट के अंदर नहीं उबालते। दोस्तों इसको सेफली खाने के लिए नॉर्मली इसे पाँच घंटे पानी के अंदर डाले रखते हैं और फिर दस से पंद्रह मिनट तक उबालते हैं, जो कि आपको आपके किचन के अंदर आराम से देखने को मिल जाएगा जब आपकी ग्रेट साइंटिस्ट माँ आपके लिए राजमा बना रही हो। दोस्तों दूसरे नंबर पे मैंने रखा है मशरूम। जी हाँ दोस्तों, मशरूम। दोस्तों टेक्निकली मशरूम एक तरह की फंगस है। काफ़ी सारी प्रजातियां हैं जंगली मशरूम की जिनके अंदर जहर भरा होता है, जो कि आपको कमजोरी से लेकर मौत तक लेके जा सकती है। जिनके सिम्टम्स हैं आपको ना ही कुछ घंटों तक देखने को मिलेंगे और ना ही कुछ हफ्तों तक, लेकिन कुछ टाइम बाद हो सकता है आपके ऑर्गन फेल हो जाएं। दोस्तों जो इनके टॉक्सिन होते हैं उन्हें आप किसी भी तरह की कुकिंग से सेफ नहीं कर सकते, ये तो तब भी आपके लिए उतने ही नुकसानदायक साबित होंगे, इनसे दूर ही रहिएगा। दोस्तों तीसरे नंबर पे हमने रखा है अपनी लिस्ट में कॉर्न, जिन्हें आप भुट्टे के दाने के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों हो सकता है कि कॉर्न के अंदर ऑफ्लाटॉक्सिन पनप रहा हो, जो आप मार्केट से लाते हैं कॉर्न, हो सकता है उनके अंदर हो। दोस्तों ऑफ्लाटॉक्सिन एक टॉक्सिन होता है जो कि फंगस से पनपता है कुछ food के अंदर, जिनमें आपका कॉर्न भी आता है, और इसके कारण आपके पेट के अंदर कैंसर भी हो सकता है, लिवर और पाचन तंत्र से रिलेटेड प्रॉब्लम भी हो सकती है। दोस्तों ऑफ्लाटॉक्सिन से रिलेटेड रिपोर्ट अभी तक यूनाइटेड स्टेट्स में तो नहीं मिली, पर हाँ बाकी कंट्रीज में जरूर मिली है। दोस्तों अगर आपके पेट के खाने में ऑफ्लाटॉक्सिन से भरा हुआ है तो भैया जान लीजिए ये रिपोर्ट, अमेरिका में पेट से रिलेटेड केस आए हैं जिनमें ऑफ्लाटॉक्सिन से भरा खाने खाने की वजह से उनकी मौत हो गई। भैया रुको रुको, आपको लिंक दे देता हूं डिस्क्रिप्शन में, आप पढ़ लीजिएगा, पता चल जाएगा ऑफ्लाटॉक्सिन के बारे में और इसे पता कैसे करें। दोस्तों चौथे नंबर पे आता है हमारा टमाटोज, जिन्हें हम टमाटर के नाम से जानते हैं और ये हर घर में होते हैं। दोस्तों सुनो सुनो, अब काम की बात है।
दोस्तों जो इसके पत्ते होते हैं, स्टेम्स होते हैं, उनके अंदर ग्लाइको एल्कलॉइड भरा होता है। वो भी एक टॉक्सिन है, यानी जहरीला पदार्थ। ये टॉक्सिन है ना, ये आपके पेट को अपसेट कर देगा, खराब कर देगा, सरदर्द होगा और चक्कर भी आएंगे। रुको अभी मत जाना। अब एक क्वेश्चन आता है, क्या हरे भरे टमाटर के अंदर होता है ग्लाइको एल्कलॉइड, वही टॉक्सिन जो मैंने आपको अभी बताया? तो जवाब है हाँ, होता है। तो टमाटर की लाली देखकर ही टमाटर को खरीदना। अब भैया पांचवें नंबर पे हमने रखा है अपनी लिस्ट में पोटैटो, यानी कि आलू। हर घर में ये भी सब्जी होती है। तो आलू अगर हरे हो या फिर अंकुरित हो रहे हो तो मत लें, समझ लो ये बात, लेना मत उसे, क्योंकि उसके अंदर होता है सोलानिन। होता स्मॉल अमाउंट में है भैया, पर इन्हें खाते हो अगर तो हो सकती है ये प्रॉब्लम जिसे बोलते हैं पोटैटो प्लांट पॉइजनिंग और सोलानम ट्यूबरोसम पॉइजनिंग। नाम थोड़े अजीब हैं, जिसके सिम्टम्स हैं डायरिया से उल्टी तक और शॉक पैरालिसिस, ये भी इसके सिम्टम्स हैं, तो ध्यान रखिएगा थोड़ा। तो भैया जो भी मैंने आपको सिम्टम्स बताए हैं इनका ध्यान मत रखिएगा, बस खाने से पहले मैंने जो आपको बातें बताई हैं उनका ध्यान रखिएगा। मेरी वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद, और थोड़ा सा इस चैनल को ग्रो करिए, कराइए। मैं आपके लिए ऐसा ही सुपर gyan लेके आता रहता हूं। और वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना चैनल को मत भूलिएगा। थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, थोड़ा सा दे दीजिए, मजा आ जाएगा। और मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। जय हिंद।